हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम लोग क्लास सिक्स लेसन 13 जो कि एक पोयम है लिटिल थिंग्स, इसके word meaning को देखेंगे। पूरे पोयम में जो कठिन शब्द हैं उसको हम कॉपी पर नोट करवाएंगे और उसके अर्थ को हिंदी में लिखवाएंगे। तो कॉपी पेन लेकर आप बैठ जाइए। लिटिल मीन्स होता है छोटी छोटी या छोटी, थिंग्स मीन्स होती हैं चीज़ें। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Little, L I double T L E, little, little means होता है छोटा। Drops, D R O P S, drops, drops means होता है बूंदें, जो पानी की बूंदें होती हैं वो ड्रॉप्स होती हैं। Grains of sand, G R A I N S, grains, O F of S A N D, grains of sand means होता है रेत के दाने या रेत के कण। ग्रेन्स मीन्स होता है दाने या अनाज, बट यहाँ पर रेत के कण से लगाया जाएगा। तो यहाँ पर आप रेत के दाने भी कह सकते हैं या रेत के कण भी कह सकते हैं। Ocean, O C E N, ocean, ocean means होता है समुद्र, सागर या महासागर, आप कुछ भी कह सकते हैं। ओशन मीन्स इतना होता है। Pleasant land, P L E A S A N T, pleasant, L A N D, pleasant land means होता है सुखद भूमि। प्लीजेंट मीन्स होता है सुखद, L A N D, land means होता है भूमि या जमीन। Moments, M O M E N T S, moments means होता है क्षणों या क्षण, पल या लम्हे। Humble, H U M B L E, humble, humble means होता है विनम्र। दो, T H O U G H, though, though means होता है यद्यपि, हालांकि या भले ही। Eternity, E T E R N I T Y, eternity means होता है अनंतकाल। दस, टी एच यू एस, दस, दस मीन्स होता है इस प्रकार। Errors, E double R O R S, errors, errors means होता है त्रुटियों। Lead, L E A D, lead, lead means होता है नेतृत्व या संचालन करना। Path of virtue, P A T H O F of virtue, V I R T U E, path of virtue means होता है पुण्य, ये पुण्य है, पुण्य का मार्ग या नैतिक गुण का रास्ता या नैतिकता का रास्ता। Far, F A R, far means होता है दूर, दूरस्थ या बहुत दूर। Sin, S I N, sin, sin means होता है पाप। S T R A Y, stray, stray means होता है भटका हुआ। Deeds, D double E D S, deeds, deeds means होता है काम या कार्य। Kindness, K I N D N E double S, kindness means होता है दयालुता। Earth, E A R T H, earth, earth means होता है पृथ्वी। Heaven, H E A V E N, heaven, heaven means होता है स्वर्ग। Mighty, M I G H T Y, mighty, mighty means होता है शक्तिशाली। Soul, S S O U L soul. Soul means होता है आत्मा या रूह। I hope बच्चों आप लोगों को word meaning अच्छे से समझ में आ गई है। इसको आप लोग कॉपी पर नोट कर लीजिएगा और अपने टीचर से ज़रूर चेक कराइएगा। और इसकी, इसका जो हिंदी में अनुवाद है, हिंदी में अर्थ है, उस वीडियो का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप लोग ज़रूर देखिएगा। वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं और आपको अन्य चैप्टर्स के word meaning, क्वेश्चन आंसर और हिंदी में अनुवाद चाहिए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप टीचर हैं इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसको अपने एजुकेशनल ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। अगर आप अभिभावक हैं तो अपने बच्चों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसके क्वेश्चन आंसर के साथ, इसके हिंदी में अर्थ के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।